FLP क्या है? Forever Living Product क्या है? आपने कहीं से जाना होगा या किसी न आपको बताया होगा या आपने webinar रेटेंड किया होगा लेकिन आप confused हैं कि Forever Actual में है क्या? इसका base क्या है? ये काम क्या करता है? ये industry क्या है? इसकी potential क्या है? ये मेरे को शूट करता है की नहीं? ये मेरी personality को शूट करता है की नहीं? और finally मुझे ये काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? दोस्तों इस video में आपको Forever Living Product की पूरी detail बताऊँगा पूरा profile के बारे में बताऊँगा पूरा potential के बारे में बताऊँगा और इस industry के बारे में बताऊँगा निश्पक्स बताऊँगा जिससे आप Forever Living Product के निरने तक पहुँच सकते हैं कि इसको करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए दोस्तों अगर ये video पसंदाए वीडियो को like कर देना, comment करना और channel पे पहली बार आए है channel subscribe करके 1978 के अंदर शुरू ही थी Phonics Arizona से ये multinational company है ये 4 listed company है ये INC 500 के अंदर 6th ring पे हैं इस company के founder का नाम है Mr. Rexman इन्होंने 13 लोगों के साथ में मिलके इस industry की सुरुवात करी थी और management की power देखिए जितने लोगों ने मिलके सुरू करी थी सभी के सभी लोग आज साथ में है ये इसकी management है दोस्तों दोस्तों इस brand की सुरुवात एक natural plant से हुई थी जिसको हम aloe vera बोलते हैं जिसको हम guarpa बोलते हैं जिसको पूरी दुनिया जानती है और ये मानती है कि दुनिया में सबसे बहतरीन natural plant human body का सबसे अच्छा साथी aloe vera ही है दोस्तों aloe vera पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा nutrition देता है इंसान के सरीर को तो इसी potential को देखते वे forever living product ने इस aloe vera की research करनी शुरू करी तो पता लगा कि aloe vera में 400 varieties होती है 400 परजातियां होती है जिसमें 11 परजाती खाने के like नहीं होती है यानि कि वो जहरीली होती है 385 परजाती में कोई गुण नहीं होता जिसमें सबसे टॉप परजाती aloe barbada denses miller जो forever living product की research है और वहीं से forever living product में aloe vera की सुरूबात होई forever top quality aloe barbada denses miller का इस्तमाल करके product बनाता है foreverly starting में इस दो product के साथ सुरूबात करीजी सहद के साथ aloe vera के साथ और आज ये पूरी दुनिया की सबसे बड़ी company है सहद बनाने वाली और aloe vera बनाने वाली aloe vera की पुरे world की 85% market forever के पास है और सहद की 75% market पूरे world की forever के पास है और दोस्तो forever living product vertically integrated company है यानि की plant से लेके product तक product से लेके customer तक कोई third mediator involved नहीं है यानि की plant भी हमारे है product की packaging भी हमारी है printing भी हमारी है research भी हमारी है हम खुद ही research करते हैं खुद ही aloe vera को लगाते हैं 6500 एकड जमीन के अंदर forever living product खुद ही खेती करता है aloe vera की उस खेत के अंदर जितनी भी aloe vera के पोधी है उनकी देखरेक भी forever करता है कटाई भी forever करता है उसके बाद चिलाई भी forever करता है उसके बाद packaging भी forever करता है printing भी forever करता है और इसके research भी forever करता है 145 से लेके 300 वार test होते हैं हमारे ये products और हमारे जितनी भी product बनते हैं सबसे पहले management यूज़ करता है उसके बाद वो customer तक आता है आप और हम तक आता है आप product तो बन गया लेकिन इस product को market तक कैसे लेके जाना चाहिए तो Rexmon sir की एक बहुत visionary सोच थी वो कहते हैं कि पूरी दुनिया के अंदर कोई गरीब ना रहे और कोई बिमार ना रहे चाहते ये product traditional के अंदर भी उतार सकते थी क्योंकि इतनी उच quality के product कहीं पे भी भीग सकते हैं और मन चाही price पे भीग सकते हैं लेकिन Rexmon sir ने ऐसा नहीं किया उन्होंने इसी concept को direct selling के अंदर किया अब direct selling क्या है थोड़ा साथ को बताता हूं दोस्तों दुनिया का कोई भी product एक factory के अंदर बनता है फिर national distributor, regional distributor, whole seller, retailer, advertisement के माधियम से वो product एक customer तक पहुँचता है लेकिन forever living product ने क्या किया ये chain हटा के directly एक distributor के हाथ में दिया कि आप इस्तमाल करो अगर अच्छा लगे तो आप लोगों को बताओ इसको बोलते हैं direct selling और direct selling की जितने भी माप दंड होते हैं forever living product ने day one से मानना सुरू कर दिया था दोस्तों और इसी तरीके से दोस्तों जितना पैसा traditional के उन्चेन के अंदर बढ़ता है वही पैसा हमें मिल जाता है हमें क्या करना है product को इस्तेमाल करना है अगर अच्छा लगे तो हम वैसे ही लोगों को बताते हैं हम किसी अच्छे restaurant में खाना खाते हम बताते हैं हम कहीं पे अच्छी movie देखके हैं हम लोगों को जरूर बताते हैं चार दोस्तों को जरूर बताते हैं लेकिन उन चार दोस्त बिना किसी विग्यापन की बीना किसी एड़िटीजमेंट के पुरे वर्ड के अंदर 178 कंट्री के अंदर जा चुका है। आप सोच के देखिए, पिछले 44 से कंटीनेसली चल रही है, ग्रो हो رही है। और 168 country के अंदर ये जा चुकी हैं तो product की power क्या हो सकती हैं आप सोच के देखिए और दोस्तों ये पुरी world का track record है कि आज तक जिस देश के अंदर जिस city के अंदर forever का office खुल गया वहां से बंद नहीं हुआ वहां से एक भी office का settle down नहीं हुआ ये है forever living product की beauty ये है forever living product की power दोस्तों forever living product जिस देश के अंदर भी जाती हैं वहां खुद का head office purchase करती हैं बड़ी-बड़ी company बड़ी-बड़ी banks के भी खुद के office नहीं होते हैं rental office होते हैं लेकिन forever living product ने जहां जिस देश के अंदर entry करी उस देश के अंदर सबसे पहले अपनी जगे ली अपना head office purchase किया फिर business किया विस्तार से forever जिस देश के अंदर भी गई हैं forever के खुद के head office है आप यह देख सकते हैं यह multiple countries के office आप देख सकते हैं आप यह कुछ countries के office आप देख सकते हैं जितने भी office आप देख रहे हैं यह forever के खुद की खुद की property है यह forever के खुद की जमीन है खुद की buildings है तो जो company जिस देश के अ अब दोस्तों Forever Living Project इंडिया में कब आई थी इंडिया के अंदर सं 2000 ने एंट्री करी थी तब तक Forever को ओल्रीडी 22 स्वर्ष हो चुके थे जब Forever इंडिया में आई उससे पहले वो 22 साल हो चुके थे आप सोचके देखिए 22 साल के बाद India के अंदर आई बहुत सारी कमपनिया क्या करती है, सबसे पहले इंडिया के अंदर और चाइना के अंदर ही लोंच होती है ताकि जंचन क्या जादा है, लेकिन फॉरवर बाइस साल के बाद यहां पे आई है फॉरेवर का खुद का head office है बांदरा वीश्ट्रीक प्राइम लोकेशन के अंदर खुद का head office है फॉरेवर प्लाजा के नाम से आप यह देख सकते हैं यह खुद की building से फॉरेवर के इंडिया के अंदर 19 state के अंदर है यानि कि more than all over इंडिया के map को हम cover कर चुके हैं ऐसा कोई कोणा ही नहीं बचा जहां फॉरेवर का office ना हो हम हर जगे office कौल चुके हैं दोस्तों FLP का जो business है totally product पे टिकाव है यह नहीं कि आप 2 member जोडो आपके नीचे 4 member जोडो आपको 20,000 रुपे एंगे ऐसा कुछ नहीं है यह कोई scheme नहीं है forever का totally product base पे काम है जितना product बिकेगा उतना पैसा आएगा जितना आपकी team में turnover होगा उसी के साब से आपको पैसा आएगा लेकिन beauty यह है कि जिसने product यूज कर लिया forever का जिसने भी product यूज कर लिया वो हमारा permanent user बन जाता है दोस्तों यह beauty है हमारे product की इसका जीता जागता उधारन पुरे world में 168 country बहुत बड़ी line होती है उसको हम cover कर चुके हैं आप यह पुरे world का map देख रहे हैं जहां आप उंगली रखेंगे वहां forever मुझूद है जिस देश का नाम लिखेंगे उस देश के अंदर forever मौझूद है आप गूगल पे टाइक कर लेना forever living product जापान तो वहां का address वहां का office आपको मिल जाएगा किसी भी country forever living product नाम लगा देना उसमें आपको office नजर आजाएगा दोस्तों अगर forever living product क्या आपने ये तीन चीजे जान ली तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ आप proud के साथ कहेंगे कि मैं forever living product में business करता हूँ पहली line है दोस्तों दुनिया में कोई भी इंसान कैसा बनेगा ये culture से depend करता है आपका culture क्या है आपकी company कैसी है वैसे ही आप बनते है forever का culture क्या है आप देखिएगा forever living product हर साल एक activity करता है जिसका नाम है rise against hunger forever लाखो meals multiple countries के अंदर उन लोगों को meal distribute करता है जो खाने में एसक्सम है जो कमाने में एसक्सम है उनको हम लाखो meals distribute करते हैं पूर लोगों को distribute करते हैं और इसी के साथ में दोस्तो आप google कर लेना forever giving के नाम से एक सुषता है जिसमें हम लाखो लोगों की मदद करते हैं यहां से आपको एक culture मिलता है यहां से आपको एक mahol मिलता है जैसा mahol जैसा culture वैसे ही आप बन जाते हैं तो यह culture forever living product में आपको मिलता है जिससे एक better इंसान भी आप बन जाते हैं forever giving के नाम से सुषता है आप google करके चेक कर लेना जहां पे हजारों लोगों की मदद की जाती है हजारों पूर families की मदद की जाती है दोस्तों और इसी के साथ में forever की और बड़ी मजबूती के लिए forever की sister companies है forever की खुद की sister companies है जिनका turnover इसमें involved नहीं है लेकिन मजबूती का अंदाजा आप लगा सकते हैं कि forever के पास 70 प्लस 5 स्टार resort है जो maximum South Africa और America के अंदर है आप देख सकते हैं photos के अंदर अपने जीवन में कुछ बड़ा करना चाते हैं तो इस industry को join कर लीजिए दोस्तों इस industry के अंदर इतनी potential है कि जब जाहो young age के अंदर भी आप retirement ले सकते हैं young age के अंदर भी आप काम करना बंद कर देंगे तो भी पैसा आएगा इतनी potential है कि अगर आप 5 साल मन लगा के इस industry में काम करते हैं तो अगले 50 साल का पैसा आप 5 साल में कमा सकते हैं लेकिन दोस्तों 50 साल की मेहनत भी 5 सालों में करनी पड़ेगी क्योंकि यहाँ पे आप network बना के काम करते हैं यह industry आपको business provide करती है यह industry आपको product provide करती है जिसे आपकी पूरी family हमेशा healthy रह सकती है दोस्तों आज की date में यह business बहुत तेजी से grow कर रहा है यह business आज totally digital हो चुका है इस business को आप अपने घर से शुरू कर सकते हैं क्योंकि product का business है और product की सब को need है हर इंसान को अच्छी health चाहिए हर इंसान को पैसा चाहिए हर इंसान को second source of income चाहिए तो आप provide करवा सकते हैं आप उनको health दे सकते हैं आप उनको happiness दे सकते हैं forever का platform दे के दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा अगर यह वीडियो पसंदाए वीडियो को like कर देना comment जरूर करना आज के वीडियो के लिए क्योंकि इस वीडियो को बनाने में बहुत मैनत लगती है comment तो जरूर करना दोस्तों और इसी के साथ में दोस्तों अगला वीडियो आएगा product के उपर कि forever living product के product कैसे है उसकी potential क्या है उसमें दम क्या है वो कैसे use करना चीए अगला बहुत जल्द वीडियो आएगा product पे अगर आप comment करेंगे जितने जल्दी comment करेंगे उतने जल्दी वो वीडियो पा सकते हैं तो thank you so much दोस्तों आज का वीडियो यहां तक देखने के लिए मैं आपका दिल से दन्यावाद करता हूँ मिलते हैं किसी अगले वीडियो के अंदर best of luck